काउंटडाउन, आज नतीजों का दिन है तो काउंटडाउन की शुरुआत हो चुकी है और आज दिन भर मेगा कवरेज News24 आपके लिए लेकर, क्योंकि आप जानते हैं चुनाव मतलब सिर्फ और सिर्फ News24. तो अब की बार किसकी सरकार, हमारी मेगा कवरेज लेकर हम हाजिर हैं आपके सामने। मैं हूं आशा झा।
नमस्कार, मैं हूं पूजा राठौर शर्मा। तो इंतजार की घड़ियां खत्म होने वाली है। आठ बजे से रुझान आने शुरू हो जाएंगे और इसके साथ ही साफ हो जाएगा कि आखिर किसके सिर सजेगा सत्ता का ताज।
बिल्कुल, और हम बड़ी खबर के साथ शुरुआत कर रहे हैं। Maharashtra-Jharkhand आप जानते हैं और साथ साथ उत्तर प्रदेश भी जोड़ लीजिए, नौ सीटों का उपचुनाव हो रहा है और आज नतीजों पर नजर रहने वाली है। किसका नैरेटिव चला, किसका नैरेटिव धड़ाम हुआ, कौन से मुद्दों का जोर देखने को मिला। तो कुल मिलाकर के आज उपचुनाव के साथ साथ दो राज्यों के नतीजे और बड़ी खबर ये कि नौ सीटों पर उपचुनाव के भी नतीजे आएंगे। इधर वायनाड लोकसभा सीट पर भी वोटों की गिनती शुरू हो जाएगी सुबह आठ बजे से।
तो बता दें आपको, पंद्रह राज्यों में हुए उपचुनाव के नतीजे आएंगे। वायनाड लोकसभा सीट पर भी आज वोटों की गिनती होगी सुबह आठ बजे। सुबह आठ बजे से शुरू हो जाएगी वोटों की गिनती, रुझान आने शुरू हो जाएंगे और फिर धीरे धीरे तस्वीर साफ होने लगेगी कि महाराष्ट्र में आखिर हंग असेंबली है, पूर्ण बहुमत है। एग्जिट पोल के नतीजे जो सामने आए हैं वो कितना इस बार सच साबित होते नजर आएंगे। उधर ही नजर आशा झारखंड पर भी रहेगी।
बिल्कुल, झारखंड में कुल मिलाकर के इक्यासी सीटें और देखिए अभी तो अगर आप टैली पर नजर डालेंगे आपको जीरो जीरो हर जगह नजर आ रहा है। एग्जिट पोल्स ने जो कुछ कहा है उसने इस पूरे चुनाव को बहुत इंटरेस्टिंग बना दिया, बेहद दिलचस्प। अब तक शायद ऐसा फंसा हुआ चुनाव बहुत कम देखने को मिलता है, कुछ ऐसा इस बार देखने को मिल रहा है।
जी
हमारे साथ सुबह फील्ड पर हम चलेंगे, क्या सोच रहे हैं आम जनता के मन में क्या है, अब की बार किसकी सरकार, एग्जिट पोल्स को लेकर के क्या दिमाग में चल रहा है।
हमारे साथ सौरभ भी जुड़ गए हैं और विनोद जगदाले भी जुड़ गए हैं।
बिल्कुल,
बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट है आज जानना कि किस तरह का माहौल इस वक्त महाराष्ट्र में बना हुआ है, झारखंड में बना हुआ है। और हमारे साथ डिप्टी एडिटर संजीव, डॉक्टर संजीव त्रिवेदी भी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। तो चलिए सबसे पहले ग्राउंड जीरो का मैं रुख कर लेती हूँ और विनोद जगदाले आपको नजर आ रहे हैं। विनोद, अभी तो अंधेरा छाया हुआ है, लेकिन आज सुबह किसकी होने वाली है?
एक डिफरेंस पूजा, वो डिफरेंस देखिए, उधर अंधेरा है लेकिन सौरभ जहां नजर आ रहे हैं झारखंड, वहां उजाला हो चुका है।
हाँ, वहां उजाला है। भाई क्या संकेत है विनोद ये?
<laughs> देखिए, वो अटल बिहारी वाजपेयी की जी कविता है ना, <laughs> उसी प्रकार से हम उसको लेंगे, अंधेरा हटेगा सूरज निकलेगा, लेकिन आगे क्या खिलेगा ये किसी को पता नहीं है।
जी।
कमल कमल खिलेगा, हाथ का पंजा आएगा या और कुछ होगा। देखिए, सबसे पहले दो पांचवा मेरा ये विधानसभा चुनाव है, इतना फंसा हुआ चुनाव, आचार्य ने जो कहा ना, इतना फंसा हुआ चुनाव मैंने कहीं नहीं देखा। तो यही बात है कि इस बार कोई दावा नहीं कर रहा है, मतलब दोनों दो पार्टियां दावा कर रही है, लेकिन कोई उम्मीदवार जीत का ज्यादा दावा नहीं कर रहा है। मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं कि जो छोटे दल है ना, जैसे महादेव जानकर की पार्टी है, वो प्रकाश अंबेडकर, बच्चू कड़ू, इन तीनों से संपर्क बनाने की पूरी कोशिश दोनों दलों ने की है। उधर प्रकाश अंबेडकर ने ट्वीट करके एक्स पर कहा है, हम सत्ता के साथ रहना पसंद करेंगे, लेकिन किसके साथ उन्हें कोई परहेज नहीं, कोई विचारधारा नहीं। उनको, उनका कहना है कि हम सत्ता के साथ रहने वाले हैं, फिर चाहे वो महाविकास आघाड़ी हो, फिर चाहे वो महायुति हो। और तो और बच्चू कड़ू ये कह रहे हैं कि महायुति और महाविकास आघाड़ी की क्या जरूरत है, हम छोटे दलित सरकार बना लेंगे और इनमें से कोई एक बड़ा बड़ा जो धड़ा है वो हमें सपोर्ट कर लेगा, इनके पीछे क्यों जाना है। तो बच्चू कड़ू की जो तेवर है ना, वो तेवर थोड़े से नाराजगी के हैं। और तो और यहाँ पर जो क्षेत्रीय पार्टी बहुजन विकास आघाड़ी, उसके हमेशा दो से तीन सीटें हमेशा फिक्स मानी जाती है उस चुनाव क्षेत्र में जहां पर उनका वसई विरार में दबदबा है, तो वो तीन सीटें और सबसे ज्यादा निर्दलीय है, उनको लाने के लिए पूरी संभव कोशिश की गई है। कई हेलीकॉप्टर और चार्टर फ्लाइट बुक हो चुके हैं, हर रीजन में वो खड़े हैं। जैसे ही उम्मीदवार जीतता है, संपर्क होता है, उसे लेकर मुंबई पहुंचने के लिए कुछ लोगों को पार्टियों ने काम पे लगाया है। उधर जयंत पाटिल, बाला साहब थोरात, इन दोनों को काम पे लगाया है कि आप निर्दलियों से बात करो, छोटे दलों के साथ बात करो। अब उन्हें, अब वो छोटे दल आएंगे तो उनकी कीमत बड़ी हुई होगी, तो उन्हें वहां पर कैबिनेट मंत्री पद ही चाहिए, उससे नीचे तो वो बात ही नहीं करेंगे। तो उनसे बातचीत करने का पूरा इन दोनों को वहां पर
अच्छा, ये तो थोड़ा सा कैबिनेट मंत्री और क्या विनोद बात की बात होगी, किसके समीकरण बिल्कुल सटीक बैठ जाते हैं। लेकिन पहले ये बताइए, रिजॉर्ट पॉलिटिक्स तो कल से इतना चर्चा में है, पैसा पानी की तरह अठारह हजार एक रूम का किराया, उधर महाविकास अघाड़ी ने जहां बुक किया बीस हजार एक रूम का किराया। जरा बताइए <laughs> क्या चल रहा है?
खो खो की चर्चा, खो खो की चर्चा हो रही है।
देखिए पूरा पूरा रिसोर्ट, मतलब ये पूरा पूरा होटल बुक कर दिया है Vivanta by Taj President Cuffe Parade में, जहां पर आपको पता ही होगा कि eknath shinde जब महाराष्ट्र में लौटे थे तब बीजेपी और शिवसेना के विधायक वहां पर ठहरे हुए थे, तो वहां पर भारतीय जनता पार्टी के विधायक वहां पर रहेंगे। इसके अलावा उनके जो सहयोगी या निर्दलीय कोई आता है तो उन्हें वहां पर रखा जाएगा। कांग्रेस पार्टी ने हमेशा कांग्रेस पार्टी का यहाँ पर मुंबई में जो बैठक हुई है वो ओबेरा होटल में हुई है, वहां पर वहां पर उनके लिए कमरे बुक किए गए हैं। और तीसरी एक बात, कांग्रेस पार्टी ने एयरपोर्ट के नजदीक एक होटल से भी संपर्क किया है, वहां से अगर कोई निर्दलीय या फिर कह सकते छोटे पार्टियों के नेता या विधायक जो जीतेंगे उनको वहां पर लाने के लिए वहां पर रखा जाएगा। मौका मिला, वक्त ऐसी स्थिति आई कि दोनों तरफ पेच फंसा हुआ है, तो उन विधायकों को वहां से सीधा कर्नाटक भी शिफ्ट किया जा सकता है। तो पूरी इस बार देखिए कांग्रेस पार्टी हमेशा देखा जाता है कि नतीजों के बाद कांग्रेस पार्टी एक्टिव होती है। इन्होंने तो पहले ऑब्जर्वर भी डिक्लेयर कर दिए, सारी तैयारी कांग्रेस पार्टी और महायुति महाविकास आघाड़ी ने वहां पर कर ली है। तो कांग्रेस की तैयारी देखकर यह लगता है कि कांग्रेस को लग रहा है कि उनका ही मुख्यमंत्री वहां पर होगा। अच्छी बात है, कुछ कह सकते हैं कि दो घंटे बाद थोड़े थोड़े नतीजे रुझान आने शुरू हो जाएंगे और करीब बारह साढ़े बारह के बाद यहाँ पर पूरे नतीजे सामने आएंगे। देखिए कल जिन जिन लोगों ने मुझसे संपर्क किया है कुछ राजनीतिक पार्टी या कुछ छोटे मेरे जो दो मित्र हैं उन्होंने मुझे संपर्क किया, वो यही कह रहे हैं कि भाई 12 बजे के बाद ही हम टीवी शुरू करेंगे, क्योंकि जो हरियाणा में हुआ कांग्रेस पार्टी 100 के ऊपर गई थी और बाद में जो नीचे आने लगी तो वो बहुमत से भी दूर हो गई।
जी।
तो कुछ लोग ऐसे हैं कि वो कह रहे हैं कि 12 बजे के बाद ही हम देखना चाहेंगे, लेकिन हाँ रुझान अब आने शुरू हो जाएंगे। अब पूरी तैयारी हो चुकी है, सीसीटीवी से लेस पूरी यंत्रणा वहां पर कार्य, कार्यान्वित हो चुकी है, वहां पर सारे टेबल लगाए गए जा चुके हैं।
बिल्कुल। हम्म।
मैं थाने में मौजूद हूं, थाने में महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री eknath shinde अब लीड कितना लेते हैं इन पर सभी की निगाहें लगी हुई है, क्योंकि पांचवी बार वो चुनावी मैदान में है।
हाँ, दरअसल पिछली बार नब्बे हजार, इस बार कितनी लीड? हम हम जब भी विनोद इससे पहले भी बात कर रहे थे, यही बात कर रहे थे कि उनको लीड कितनी मिलती है। केदार दिघे उनके सामने है चुनावी मैदान में, उनके जो राजनीतिक गुरु हैं, उनके भतीजे हैं।